नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे हमारे खास प्रोग्राम देश दुनिया की। अमेरिकी सेना ने करीब 20 साल के बाद बगराम एयरफील्ड को छोड़ दिया है। बगराम एयरफील्ड वो जगह है जो कभी तालिबान को उखाड़ फेंकने के लिए हुए युद्ध के साथ ही अमेरिका पर 9/11 को हुए आतंकी हमले के जिम्मेदार अलकायदा के साजिशकर्ताओं की धरपकड़ के लिए सेना का केंद्र रहा था। अमेरिकी सेना के अधिकारियों के अनुसार एयरफील्ड अफगान राष्ट्रीय सुरक्षा एवं रक्षा बल को पूरी तरह से सौंप दिया गया है। अफगानिस्तान से अमेरिका के मुख्य सैन्य बल और उनके युद्धक साजो सामान की वापसी का काम इस हफ्ते के अंत तक पूरा होने के पूरे आसार हैं। वहीं अफगानिस्तान की वापसी के बाद भारत की चिंताएं भी बढ़ती नजर आ रही हैं। पिछले कई सालों में भारत ने अफगानिस्तान में अलग-अलग डेवलपमेंट प्रोजेक्ट में कई सौ करोड़ का निवेश कर रखा है। इस निवेश की सुरक्षा को लेकर भारत को सजग रहना जरूरी है। तालिबान के मजबूत होने से ये प्रोजेक्ट्स प्रभावित हो सकते हैं। इसके अलावा हिंसा की वजह से अफगानिस्तान छोड़ भारत आने वाले शरणार्थियों का मुद्दा भी काफी अहम है। इसके अलावा तालिबान के मजबूत होने से परोक्ष रूप से भारत में आतंकी हमले बढ़ने की भी आशंका है। कनाडा में इन दिनों आसमान से आग बरस रही है। देश में गर्मी ने अपने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। लू के थपेड़ों के कारण यहां कई लोगों की जान चली गई है। इस बीच ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में भीषण गर्मी के कारण आग लगने की कई घटनाएं भी हो रही हैं, जिसके बाद फायर ब्रिगेड और रेस्क्यू टीम ने लगभग 1000 लोगों को सुरक्षित जगहों पर शिफ्ट किया है। प्रीमियर जॉन हॉर्गन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया कि पश्चिमी कनाडा के ब्रिटिश कोलंबिया प्रांत में पिछले 24 घंटों में बासठ नई आग की घटनाएं दर्ज की गई हैं। उन्होंने कहा, मैं इस बात पर जोर नहीं दे सकता कि ब्रिटिश कोलंबिया के लगभग हर हिस्से में इस समय आग का खतरा कितने चरम पर है। वहीं स्थानीय सांसद ब्रेड विस ने कहा, वैंकूवर से 250 किलोमीटर उत्तर पूर्व में लिटन शहर में संरचनात्मक क्षति हुई है। शहर के केंद्र सहित 90% गांव जल गए हैं। वहीं रक्षा मंत्री हरजीत सज्जन ने TWITTER पर लिखा, पिछले 24 घंटे लिटन के निवासियों के लिए विनाशकारी रहे हैं। कनाडा के सशस्त्र बल निवासियों की मदद के लिए तैयार हैं, क्योंकि हम खतरे के अगले चरणों की तरफ बढ़ रहे हैं। प्रांतीय अधिकारियों ने अभी तक आग से संबंधित किसी के झुलसने या मौत की घोषणा नहीं की है। वहीं अमेरिका के हवाई द्वीप में तट से दूर प्रशांत महासागर में एक मालवाहक विमान को शुक्रवार तड़के यानी कि सुबह आपातकालीन स्थिति में उतारना पड़ा। इसमें सवार दोनों लोगों को बचा लिया गया है। वहीं इस पूरे मामले में संघीय उड्डयन प्रशासन ने एक बयान जारी कर ये जानकारी दी है कि ट्रांस एयर उड़ान संख्या 810 के पायलटों ने इंजन में खराबी की सूचना दी थी और जब वो होनोलुलु वापस लौटने की कोशिश कर रहे थे कि तभी उन्हें विवश होकर बोइंग सात सौ सैंतीस मालवाहक विमान को पानी में उतारना पड़ा।
अमेरिकी तट रक्षक बल की लेफ्टिनेंट कमांडर केरिन एवलिन ने एक ईमेल के जरिए बताया है कि उन्हें रात को एक बजकर चालीस मिनट पर एक अंतर्द्वीप मालवाहक विमान के पानी में गिरने की खबर मिली। इसके लगभग एक घंटे बाद तटरक्षक बल के हेलीकॉप्टर में मौजूद बचाव दल के लोगों ने पानी में विमान का मलबा और दो लोगों को देखा। एवलिन ने बताया कि एक व्यक्ति को हेलीकॉप्टर के जरिए किंग्स मेडिकल सेंटर ले जाया गया, जबकि होनोलुलु अग्निशमन विभाग ने दूसरे अन्य व्यक्ति को बचा लिया है। विमान में सवार दोनों व्यक्ति स्वस्थ हैं, दोनों पायलटों की पहचान नहीं बताई गई है। मुस्लिम देश तुर्की महिलाओं की सुरक्षा को लेकर गंभीर नजर नहीं आ रहा है। हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि उसने महिलाओं की सुरक्षा से जुड़ी एक अंतर्राष्ट्रीय संधि से खुद को अलग कर लिया है। यह गौर करने वाली बात यह है कि इस संधि पर तुर्की की राजधानी इस्तांबुल में ही हस्ताक्षर किए गए। हालांकि राष्ट्रपति रेसेप तैयब एर्दोगन ने विश्वास दिलाया है कि संधि से पीछे हटने का मतलब महिलाओं की सुरक्षा से समझौता कतई नहीं है, लेकिन जनता को राष्ट्रपति की इस बात पर विश्वास नहीं है। राष्ट्रपति के इस फैसले के खिलाफ तुर्की में बड़े पैमाने पर प्रदर्शन किया जा रहा है। हजारों महिलाओं और एलजीबीटीक्यू समूह ने गुरुवार को सड़कों पर उतरकर जोरदार प्रदर्शन किया। तुर्की अब आधिकारिक रूप से Council of Europe's Istanbul Convention से अलग हो गया है। वहीं एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी तुर्की के इस फैसले की आलोचना की है। वहीं अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता नेड प्राइस ने तुर्की के इस कदम की निंदा की। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा कि संधि से तुर्की का हटना बेहद निराशाजनक है और ये महिलाओं के खिलाफ होने वाली हिंसा को समाप्त करने के अंतर्राष्ट्रीय प्रयासों को पीछे धकेलने जैसा है। फिल्मों में शायद आपने ये सीन देखा हो कि कोई रईस परेशान होकर समुद्र में पैसा फेंक रहा हो, पर असल जिंदगी में ऐसे सीन देखने को नहीं मिलते। पर हाल ही में सोशल मीडिया पर एक वीडियो जमकर वायरल हो रहा है। वीडियो में दावा किया गया है कि इसमें दिख रहा शख्स अमेरिका का फेमस रैपर कोडक ब्लैक है। वायरस वायरल वीडियो में दिखाई देता है कि रैपर पानी में डॉलर फेंक रहा है, वो डॉलर की गड्डियां उठा रहा है और उन्हें पानी में फेंकता हुआ नजर आ रहा है। इसके बाद एक दूसरे वीडियो में वो टॉयलेट में डॉलर्स फेंक रहा है और फिर फ्लश करता नजर आ रहा है। देखिए। दो प्रख्यात अमेरिकी विशेषज्ञों के अनुसार पाकिस्तान की अमेरिका से पहले की तरह मधुर संबंध की इच्छा तब तक पूरी नहीं हो सकती जब तक वो आतंकवाद पर अपनी नीतियों से बदलाव नहीं करता। इसके साथ ही उसे चीन और भारत के साथ अपने संबंधों को भी दुरुस्त करना होगा। विशेषज्ञों का ये बयान ऐसे समय में आया जब एक प्रमुख अखबार को दिया अपने इंटरव्यू में पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान ने कहा है कि वो अमेरिका के साथ मधुर संबंध बनाने के इच्छुक हैं। पाकिस्तान के सभी प्रमुख अखबारों ने उनके इस इंटरव्यू को प्रमुखता से दिखाया है। वहीं अमेरिका की नेशनल सिक्योरिटी में पूर्व वरिष्ठ निदेशक लीसा कर्टिसी ने एक सेमिनार में कहा कि रणनीतिक साझेदारों को रा-, राजनीतिक हिस्सों में बदलाव करने की जरूरत है। अमेरिका और पाकिस्तान फिलहाल अफगानिस्तान और चीन के मुद्दों पर एकमत नहीं है। कार्टिस ने कहा है कि अगर तालिबान को अफगानिस्तान में रास्ता हासिल नहीं होता, यानी कि सत्ता नहीं मिलती, तो हम अपने लक्ष्य में कायम है।
लेकिन इससे वहां पाकिस्तान की आतंकी गतिविधियों में रुकावट आएगी, इसलिए वो इस प्रक्रिया के खिलाफ हैं। बांग्लादेश में गुरुवार को एक दिन में कोरोना वायरस संक्रमण से सबसे ज्यादा एक लोगों की मौत हो गई। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो शुक्रवार को इसकी जानकारी दी गई है। स्वास्थ्य सेवा के डायरेक्टर ने कहा है कि कोरोना वायरस संक्रमण से एक लोगों की जान चली गई है, जबकि संक्रमण के आठ हजार तीन सौ एक नए मामले सामने आए। खबरों की माने कि तो देश में कोविड नाइन्टीन से मरने वालों की संख्या बढ़कर चौदह हजार से ज्यादा हो गई है। इससे पहले बांग्लादेश में एक दिन में सर्वाधिक यानी कि सबसे ज्यादा एक सौ उन्नीस मौत सत्ताईस जून को हुई थी। कोरोना वायरस संक्रमण से हुई कुल मौतों का सैंतालीस प्रतिशत इस साल पहले छह महीने में हुई है। इसमें कहा गया है कि इस साल एक जनवरी से तीस जून के बीच छह हजार से ज्यादा लोगों की कोरोना वायरस संक्रमण के कारण मौत हुई। वहीं करीब दस महीनों में सात हजार से ज्यादा लोगों की जान चली गई। अप्रैल में सबसे ज्यादा दो हजार चार सौ चार मौतें हुई हैं। एक स्थानीय अखबार ने कहा है कि बांग्लादेश में कोरोना वायरस संक्रमण का पहला मामला आठ मार्च दो हज़ार बीस को सामने आया था। बांग्लादेश में अभी लॉकडाउन है क्योंकि स्वास्थ्य अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि आने वाले सप्ताह में कोविड नाइन्टीन की स्थिति और भयावह हो सकती है। पाकिस्तान की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं। अब एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि पाकिस्तान बच्चों को फौज में भर्ती कर रहा है और चाइल्ड आर्मी बना रहा है। इस रिपोर्ट के सामने आने के बाद अब पाकिस्तान पर गंभीर प्रतिबंध लग सकते हैं। अमेरिका ने बाल सैनिक सुरक्षा कानून की एक सूची में चौदह अन्य देशों के साथ पाकिस्तान को शामिल कर लिया। ये कानून ऐसे विदेशी सरकारों की पहचान करता है जो सरकार समर्थित सशस्त्र समूहों की पहचान है, जो बाल सैनिकों की भर्ती करता है या उनका इस्तेमाल करता है। पाकिस्तान की सूची में शामिल किए जाने से उस पर कुछ सुरक्षा सहायता और सैन्य उपकरणों के व्यावसायिक लाइसेंसीकरण पर प्रतिबंध लगाए जा सकते हैं। अमेरिका बाल सैनिक सुरक्षा कानून सी एस पी ए वार्षिक व्यक्तियों की तस्करी टी I P report में उन विदेशी सरकारों की सूची प्रकाशित करने को आवश्यक बनाता है जिन्होंने पिछले साल बाल सैनिकों को भर्ती किया हो या उनका इस्तेमाल किया हो। अमेरिकी विदेश मंत्रालय की वार्षिक टीआईपी सूची में शामिल किए गए देशों में पाकिस्तान, तुर्की, अफगानिस्तान, म्यांमार, कांगो, लोकतांत्रिक गणराज्य Iran, Iraq, Libya, Mali, Nigeria, Somalia, Sudan, Syria, Venezuela और यमन देश शामिल है। विदेश मंत्रालय के अनुसार सूची में जिन देशों को शामिल किया गया उन पर अगले वित्त वर्ष में कुछ सुरक्षा सहायताओं और सैन्य उपकरण के व्यावसायिक लाइसेंसीकरण पर प्रतिबंध लगाए जाने हैं। तो देश दुनिया की खबरों में आज के लिए इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ। नमस्कार।